स्वागत है आपका गाउं महोला के स्थास बिलेटिन में जह हम अपको बिहार के साथ सा देश और दुने के तमाम बड़ी खबरों सकर आएंगे रोगुरू मैं हुसंद्या आई जानते हैं थी बड़ी खबरों को हुसैन की महबत में जिस्म को किया लहूलुहान रश्म है इसलाम में दफनाने का पर मुहम्मद के नवासे को कफन तक ना मिला करबला की जंग में इमाम हुसैन वा उनके 72 साथियों की शहादत को बयान करते नौह पर शिया समुदाई ने अपने जिस्म के हर हिस्से से पून ब कमरा महुला ब्रह्मा पूर पैगंबर पूर कोलुहुआ हसंचक बंगरा सिपाह पूर समेथ विभिन जगाओं पर सुभा से देर रात तक मजलिस मातन का सिलसला चलता रहा यहां हुसैन की सदा के साथ अपने जिस्म को बलेर जंजी चाकू या तलवार से लहुलुहान किया कमरा महुला सितनबाब तकी खां इमाम बाड़ा मौलाना सयद काजिम सबीब ने कहा कि कर्बला की जंग ने पूरी दुनिया को बुराय के खिलाफ लड़ने का पैगाम दिया इमाम गुसैन ने हख की हिफाज़त के लिए अपनी शहादत दी चराग में पिता को कंधा दिया राम विलास अमर रहें के नारे लगे दिघा घाड पर अंतिम संस्कार किया गया लोग दिन शक्ति पार्टी के संस्थापक रहे राम विलास पासवान की अंतिम यात्रा उनके पटना वाले घर से निकल दिघा घाट पर राज के सम्मान से अंतिम संस्कार किया गया पासवान की अंतिम यात्रा शुरू होने से पहले इसके पुरी स्थित उनके आवास पर महौल काफी भाबुक हो गया बेटी चिराग पासवान ने जैसे ही पिता को कंधा दिया लोगों की आँखे नम हो गई राम विलास पासवान अमर रहे की नारे लगे पार्थिव शरीर को सेना के वाहन पर रखा गया शुक्रवार शाम करीब आर्थ बजे पासवान का पार्थिव शरीर पठन पहुचा था एरपोर्ट पर ही मुख्यमदिन नितिश कुमार ने राम विलास को सुरधांजली दी नितिश की आँखों में नमी थी और चिराग पासवान से उनकी आँखों ही आँखों में बात बिहार में 15 से स्कूल कॉलेज खुलेंगे मंदिर में दर्शन भी होंगे शादी विभा का आयोजन भी होगा बिहार सरकार ने 15 अक्टूबर से तमाम तरह की गतिविधियों की शर्ट अनुमती दे दी है पांच दिन बाद राजे में सामाजिक सैंक्षण एक राजनेतिक धार में खेल समेत अन्य गतिविधियां शुरू हो जाएगी सरकार ने इन गतिविधियों के लिए शुर्टे तैकरते हुए मानक संचालन फ्रकरिया जारी कर दी है इन गतिविधियों पर कोरोना संक्ट के कारण लॉकडाउन के समय से रोक थी याद रहे कि केंजी सरकार ने 30 सितंबर को अनलॉक 5 में इन गतिविधियों से संबंधित मानक संचालन फ्रकरिया जारी की थी जिसमें राजस सरकारों को निर्ने लेने की जिमेदारी दी गई थी ग्रह विभाद के आदेश के मुताबेक 15 अक्टूबर से राज्य में होने वाले किसी भी कारेकरम का आयोजन बंदिस्थलों के साथ खुले मैदान में भी हो सकता है बंदिस्थलों में अधिक्तन 230 शामिल हो सकते हैं हौल की शम्ता के अनुसार 50 प्रतिशत तक उपस्थिती की अनुमती रहेगी हौल में एसी का तापमान 24 से 30 डिगरी के बीच रखना होगा आयोजन यह सुनिश्चित करेंगे कि अंगतु को द्वारा छोड़ा गया फेस मास्क दस्ताना आदी वहां पढ़ाना रहे उसका समुचित निफ्टारा करवाना होगा बिहार की शरद सागर को के बीसी एक्सपर्ट के तौर पर चुना गया 2016 में ओबामा ने वाइट हाउस में किया था आमंतृत बिहार के 28 वर्षिय सामाजिक उद्दमी शरद विवेक सागर को अमिताब बच्चन ने कौन बनेगा करोडपती में विशेशग्य के रूप में आमंतृत किया है टीवी के इस लोप्रीय शोव में विशेशग्य के रूप में शामिल होने वाले वे पहले विहारी हैं 28 सितंबर को कौन बनेगा करोडपती के बारवे सीजन के शुरुआत हुई इस शोव के 20 साल पूरे होने के उपलक्ष में उन्हें आमंत रण भेजा गया है 12 से 13 अक्टूबर को प्रसारित होने वाले एपिशोड में शरद एक्सपर्ट के रूप में दिखेंगे वे के 20 सी मिलिशे शड़े के रूप में टेलिवीजन पर पूरे देश भर से आई प्रतिधागियों का मार्ज दर्शन करेंगे और चुनोती कोन सवालों में उनका स्रीयोप करेंगे दुर्गा पूजा के लिए गाइडलाइन चारी दशारे पर ना मेले लगेंगे ना बठे का प्रिशाद कोरोना संकट और बिहार विधासवा चुनात के बीच इस दखे दुर्गा पूजा और दशारा के रौनक ठीकी रहेगी दुर्गा पूजा का आयोजन सिर्फ मंदिर और घर में ही होगा ना मेले लगेंगे ना सामोहिक रूप से प्रिसाद बाटे जाएंगे यही नहीं लाउड स्पीकर बजाने की भी अनुमती नहीं होगे रामलीला का आयोजन भी नहीं होगा सार्वजनी की स्थानों पर रावण देहन की भी अनुमत ही नहीं दी गई है कंटेंवन जों से बाहर दुर्गा पूजा के आयोजन को लेकर विहार सरकार के ग्रहवी भाग में दिशा निर्देश जारी कर दिये हैं दुर्गा पूजा में बड़ी संख्या में लोग पूजा पांडाल मंदिर समेट अन्य स्थानों पर एकत्र होते हैं एलजेपी उम्मेदवार रानी कुमारी का नॉमिनेशन रध नाराज पार्टी कारेकरताओं ने किया जमकर हंगामा विहार विधानसभा चुनाव के लिए जिले में प्रतियाश्यों के नामांकन कागज़ात की जाच की गई इसमें जिले के तीनों विधानसभा से दो दर्जन प्रतियाश्यों के नामांकन रध कर दिये गए हैं जिसमें कई निर्दलिय उम्मीदवार सहित लोगजन शक्ति पार्टी की प्रतियाशी रानी कुमारी भी शामिल है दरासर प्रत्थम चर्ण की चुनात को लेकर शुक्रवार को प्रतियाश्यों के नामांकन कागज़ात की जाच को लेकर निर्वाचन कारयाले में स्टूटनी के दोरान जहानाबाद विधांसबच खेत्र के आठ उम्मीदवार वही घोसी विधांसबच खेत्र से साथ उम्मीदवारों के अलावा जिले के मकदुमपुर सुरक्षित विधांसबच खेत्र से नो उम्मीदवारों का नामांकन रध किया गया इस दोरा निर्वाचन कार्याले के समझ काफी गहवा गहमी भी देखने को मिली नामांकर रध करने को लेकर मगदुंपुर सीट से लजेपी प्रत्याशी राने कुमारी ने जिला प्रशाशन पर प्रक्षपात करने का आरोप लगाते हुए कहा कि साजिश के तहत उनका नामांकर रध किया गया है उन्होंने कहा कि उनके वोटर लिस्ट में क्रमांक की माइनर मिस्टेक होने के कारण उनका नामांकर रध कर पिया गया है जो कहीं से भी जायज नहीं है वही उन्होंने इसको लेकर आंदोलन और आत्मधा करने की धम की दी है साथ ही चुनावायों को भी लिखे तावे दन्भीजा है वही रानी कुमारी का नावां तन्रद होने पर उनके समठ्थकों ने हंगामा किया वहार के 243 दागघरों में खुलेंगे कॉमन सर्विस टेंटर से अधिक सुविधाय मिलेंगी यहां के लोग जन्म परमानपत्र अवस्य परमानपत्र बनवाने समेत तीन सो सेवाओं का लाब उठा सकेंगे शहरी और ग्रामिंड छेतरों में रहने वाले लोगों को इसकी सुविधा मिलेगी यह जानकारी चीफ पोस्ट मास्टर जर्नरल अनिल कुमार ने शुकरवार को राष्टे डाक सप्ताह की शुरुआत के मौके पर दी पटना जीपीउ स्तित बिहार डाक सरकल में विश्व डाक दिवस बनाया गया इसी केव साथ राष्टे डाक सप्ताह की शुरुआत हुई चीफ पोस्ट मास्टर जर्नल अनिल कुमार ने कारेकरम की शुरुआत की उन्होंने कहा कि 15 अक्टूबर तक हर दिन अलग-अलग सेक्टर से जुड़े ग्राहकों की जटन समस्य का समधान किया जाएगा हांथरस कांड आरोपियो के वकील एपी सिंग ने लाइव शो में उजागर किया पीडिता का नाम हो सकती है कारवाही हांथरस की बेटी के लिए इंसाथ की लड़ाई जारी है वहीं एबिपी न्यूस पर लाइव चर्चा के दौरान हांथरस की निर्भिया केस के आरोपियो के वकील एपी सिंग ने पीडिता का नाम ले लिया भारते कानून रेप पीडिता का सारवजिनिक रूप से नाम लेने की इजाज़त नहीं देता ये कानून के हिसाब से बिल्कुल गलत है आईपी सी की धारा 228-A के तहत पीडिता का नाम सारवजिनिक रूप से उजागर करने पर अधिक्तम दो साल की सज़ा देने का प्राध्धान है इसके साथ ही कोट के पास जुर्माना लगाने का भी अधिकार है ABP News ने एपी सिंग के इस बड़ता की कड़ी निंदा की है लाइफ चर्टा के दौरान पैनल पर मौजूद निर्भ्या केस की वकेल सीमा खुशवाहा ने कहा पीडिता का इस तरह से नाम लेने पर एपी सिंग के खिलाफ F.I.R. हो सकती है दूसरी बात यह है इस मामले को राजिनीतिक एंगल देने की कोशिश कर रहे हैं यह परिवार पर ही लड़की को मारने का आरोप कैसे लगा सकते हैं सिटिंग सेट महुआ छोड़ हसनपूर से चुनावी ताल ठोकिंगे तेज़ प्रताब पत्नी एश्वर्या के हाथ खाली बिहार के चुनावी मौसम में सियासी गहमा गहमी के बेच प्रत्याशियों के नामों का लगातार एलान किया जा रहा है इसी बेच बड़ी खबर सामने आई है बिहार के पूर्व स्कीम लालूप यादव के बड़े बेटे तेज़ प्रताब यादव ने अपनी विधान सभा सीट बदल ली है जबकि तेज प्रताव यादप की पत्नी एश्वरिया के भी चुनाव लड़ने की बाते कही गई थी लेकिन उनके हाथ खाली रह गए बिहार चुनाव कनहिया करेंगे महागरबंधन के लिए प्रिचार विपक्षे दलों के महागरबंधन में शामिल भारते कॉम्मिनिस्ट पार्टी ने साफ किया है कि उनके अंदर कोई संघर्ष नहीं है उन्होंने कहा है कि जेन्यू छातर संग के पूर्व अध्याक्षवा सीपियाई के राष्टे कार्य कारेनी के सदस्रे कनहिया कुमार भी चुनावी मभियान में शरीक होंगे ऐसे में अब माना जा रहा है कि इस चुनाव में राष्ट जन्ता दल के नेता से जस्वी यादवर कनहिया कुमार मंच भी शियर कर सकते हैं बिहार में बागी नेताओं को बीजेपी की चेताब में 12 अक्रूबर तक पार्टी में लॉंटे वर्ना होगी कारवाही बिहार विधान सब चुनाव के पहले चरण के मतदान में अब कुछ ही देन बाकी बचे हैं लेकिन NDA में मची उथल पुथल ठंती नजर नहीं आ रही है लोग जन्शक्ती पार्टी की NDA से अलग होने के बाद पिछले चंद दिनों में ही भाजपा के पांच नेता पार्टी छोड़ कर जा चुके हैं एक तरह जहां LJP प्रमुक्ष राख पासवन ने जेडियू के सामने अपने प्रत्याशी उतारने का ऐलान किया है तो वहीं भाजपा ने भी फुले तोर पर कहा है कि जिन है नितेश कुमार का नेतरित वो सुईकार नहीं वो NDA का हिस्सा धीन नहीं रह सकते बिहार भाजपा के अध्याक्ष संजे जैस्वाल ने बागी नेता उंप कुछ यताबनी देते हुए कहा है कि अगर 12 अक्टूबर तक ही नेता पार्टी में वापस नहीं लोटे तो उनके उपर कारवाही की जाएगी गाउ महला के इस खास बिलेटिन में आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा शो पसंद आया तो हमें कमेंट सेक्षिन बताएं और वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें